Hello friends, स्वागत है आप सभी का solutionwithrishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में प्रीपोजिशन से रिलेटेड practice set लिया है। इस practice set में 21 क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना है कि आप लोगों ने 21 में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक से दो दिन मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा। तो इस मेंबरशिप सेक्शन में आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो आपको मिल जाएगा। पीडीएफ फाइल के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है। लास्ट में आप लोगों ने 21 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और लास्ट में जो क्वेश्चन मैं पूछता हूं उसका भी आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो चलिए इस practice set को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आप सभी लोग जो है मेरे साथ साथ लाइव चैट में भी आंसर देते रहिए, मैं सभी के कमेंट जो है रीड कर रहा हूं। तो चलिए इस practice set को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो के सभी क्वेश्चंस जो हैं solutionwithabhishek YouTube channel की स्लाइड पर हैं। ये गलती से हुआ है कि solutionwithabhishek YouTube channel की स्लाइड पर ये सारे क्वेश्चंस टाइप हुए हैं। जब टाइप हो चुके थे तो मैंने इसको छेड़खानी नहीं की है इसमें, क्योंकि टाइप हो चुका था, टाइम इसमें स्पेंड कर चुका था मैं एक बार, तो इसी को मैंने कहा पढ़ा दूंगा। बस आप लोगों को तो पढ़ने से मतलब है। आप में से अगर किसी को नहीं पता है कि solutionwithabhishek भी मेरा ही चैनल है, तो ये दोनों चैनल जो है हमारे ही हैं। अगर आप लोगों ने solutionwithabhishek YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको GK GS current affairs questions मिलते हैं। अगर आप लोग नहीं जानते हैं इसके बारे में तो आप लोग solutionwithabhishek YouTube channel को सर्च कीजिए और उस पर विजिट करिए। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए इस practice set को शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। सबसे पहला जो क्वेश्चन है question number 1, I can cope blank any problem. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिखा है कोप। तो कोप के साथ जो है तीन तरह के एरर होते हैं। तो सबसे पहले आपको एग्जाम में दिया होता है कोप विद और उसके बाद दिया होता है कोप अप। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कोप अप और कोप विद अप भी होता है। मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कोप विद, कोप अप और कोप अप विद और कोप विद अप। तो ये तीन तरह के आपको इसमें एरर दिए हैं, तो ये तीनों ही अपने आप में जो है गलत हैं। बाकी जो सही है कोप के साथ हमेशा विद होता है ओनली, आप सभी लोग याद रखिए। तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। कोप विद का मतलब होता है किसी चीज़ का समाधान करना, मैनेज करना या फिर किसी चीज़ से निपटना। इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा I can cope with any problem, मैं किसी समस्या का सामना कर सकता हूँ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा।
कोप विद का मतलब होता है किसी चीज़ से निपटना या फिर किसी चीज़ का मैनेज करना या फिर किसी चीज़ का समाधान करना या फिर किसी चीज़ का सामना करना। तो यहाँ पे कोप विद होता है, कोप अप कभी नहीं होता है, कोप अप विद भी नहीं होता है और कोप विद अप भी नहीं होता है। ये तीन तरह के एरर आप लोग याद रखिएगा। एग्जाम में काफ़ी बार ये एरर पूछा गया है, इसलिए मैंने आपको बताया है। हमेशा जो है कोप विद होता है, इसको आप लोग सही कर लीजिए। बाकी ये तीनों जो है गलत हैं, आप लोग याद रखिए। सेंटेंस का मतलब मैंने आपको बता दिया है, मैं किसी भी समस्या का सामना कर सकता हूं, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला question, question number two, his manners speak blank him. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। मैं आपको जो है स्पीक के बाद ऑफ कब आता है, आउट कब आता है और अप कब आता है और फॉर कब आता है, ये मैं चारों आपको समझा देता हूँ। मैंने यहाँ पे चारों ये लिख लिए हैं, speak for, speak of, speak up, speak out. ये जो फ्रेजल वर्ब होते हैं इनका मैं चारों का मतलब मैं आपको बताऊंगा। मैंने यहाँ पे चारों ही लिख दिए हैं कि स्पीक के बाद फॉर कब आता है, स्पीक के बाद ऑफ कब आता है, स्पीक के बाद अप कब आता है और स्पीक के बाद आउट कब आता है। ये चारों ही जो है फ्रेजल वर्ब हैं। जब आपको जो है फीचर्स के बारे में बताना हो, मैनर्स के बारे में बताना हो और कैरेक्टर्स के बारे में बताना हो तो आपको हमेशा जो है ये फॉर प्रपोजिशन फिल करना है, आप सभी लोग याद रखिए। तो यहाँ पे मैनर्स के बारे में बात हुई है, मैंने अभी आपको बताया है कि मैनर्स के बारे में बताना हो, कैरेक्टर्स के बारे में बताना हो, फीचर्स के बारे में बताना हो तो आपको हमेशा फॉर प्रपोजिशन फिल करना है। तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। स्पीक फॉर का मैंने मतलब आपको बता दिया है। स्पीक ऑफ का मतलब क्या होता है? स्पीक ऑफ का मतलब होता है कि किसी चीज़ के बारे में बताना, किसी चीज़ के बारे में बताना तो स्पीक ऑफ लगाएंगे आप। स्पीक अप का मतलब होता है किसी चीज़ का बचाव करना, किसी चीज़ का डिफेंड करना। तो यहाँ पे स्पीक अप का मतलब होता है किसी चीज़ का बचाव करना या फिर किसी का डिफेंड करना। और स्पीक आउट का मतलब होता है फ्रेंकली अपना ओपिनियन बताना या फिर अपनी राय बताना, तो स्पीक आउट होता है। तो यहाँ पे इसका करेक्ट जो हो जाएगा ये हो जाएगा स्पीक फॉर। इसका मतलब होता है फीचर्स, मैनर्स या फिर कैरेक्टर्स के बारे में बताना। तो यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा his manners speak for him, मतलब कि उसके मैनर्स मतलब उसके शिष्टाचार उसके बारे में बताते हैं, उसके जो मैनर्स हैं उसके बारे में बताते हैं। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला question, question number third, she scoffed blank the idea of revolution. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो स्कोफ के बाद हमेशा जो प्रपोजिशन आता है हमेशा एट प्रपोजिशन आता है, आप सभी लोग याद रखिए। ये जो है फिक्स प्रपोजिशन है, स्कोफ के बाद हमेशा एट प्रपोजिशन आता है। स्कोफ का मतलब होता है कि मजाक उड़ाना, तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा she scoffed at the idea of revolution, उसने रेवोल्यूशन के आइडिया का मजाक उड़ाया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला question, question number four, it is our duty to get blank the truth. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा।
It is our duty to get blank the truth. तो गेट के बाद जो प्रपोजिशन आएगा ये एट आएगा। तो गेट एट का मतलब क्या होता है? तो गेट एट का मतलब होता है किसी चीज़ के बॉटम तक पहुंचना, किसी के तहत तक पहुंचना, मतलब किसी के बॉटम तक पहुंचना। तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा it is our duty to get at the truth, मतलब कि सत्य तक पहुंचना हमारा कर्तव्य है। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा किसी के तहत तक पहुंचना या किसी के बॉटम तक पहुंचना, इसका मतलब होता है गेट एट का मतलब। अगला question, question number five, she was happy to partake blank the festivities. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पार्टेक, मैंने यहाँ पे लिखा है पार्टेक। तो पार्टेक के बाद जो है दो प्रपोजिशन आते हैं, एक आता है ऑफ और एक आता है इन। और ऑफ कब आता है और इन कब आता है? जब आगे पार्टिसिपेट के बारे में बात की जाए, जब आगे जो है पार्टिसिपेट के बारे में बात की जाए, मतलब संलग्न के बारे में बात की जाए, तो आपको हमेशा जो है ऑफ प्रपोजिशन लगाना है। और जब आगे जो है मील के बारे में बात की जाए, मतलब कि खाने के बारे में बात की जाए या फिर इंजॉयमेंट के बारे में बात की जाए, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इंजॉयमेंट के बारे में बात की जाए या फिर खाने के बारे में बात की जाए या फिर मील के बारे में बात की जाए, तो आपको हमेशा जो है प्रपोजिशन इन प्रपोजिशन फिल करना है। आगे दिया है यहाँ पे फेस्टिविटीज़, तो फेस्टिविटीज़ क्या है, मतलब कि यहाँ खाने के बारे में बात हुई है, मतलब कि इंजॉयमेंट के बारे में बात हुई है, तो यहाँ पे आपको प्रपोजिशन इन फिल करना है। आपको मैंने दोनों प्रपोजिशन समझा दिए हैं, ऑफ कब आता है और इन कब आता है। जब खाने के बारे में बात की जाए, मील के बारे में बात की जाए या फिर इंजॉयमेंट के बारे में बात की जाए, तो आपको हमेशा जो है लगाना है प्रपोजिशन इन। और जब ऑफ कब लगाएंगे, जब पार्टिसिपेट के बारे में बात की जाए तो आपको ऑफ प्रपोजिशन फिल करना है। यहाँ पे कोई भी पार्टिसिपेट के बारे में बात नहीं हो रही है, यहाँ पे कोई भी शामिल होने के बारे में बात नहीं हो रही है, तो यहाँ पे ऑफ नहीं लगाएंगे, यहाँ पे इन लगाएंगे। तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा वह उत्सवों में पार्टी करके खुश थी, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स से वीडियो को जरूर शेयर करें। अगला question, question number six, a thorough search of the aircraft was carried blank in the airport. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। एक फ्रेजल वर्ब होती है कैरी आउट, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कैरी आउट। कैरी आउट का मतलब क्या होता है, तो कैरी आउट का मतलब होता है किसी चीज़ का बारीकी से किया जाना। तो किसी चीज़ का बारीकी से किया जाना कहलाता है कैरी आउट, आप सभी लोग याद रखिए। तो कैरी की यहाँ पे थर्ड फॉर्म लिखी हुई है कैरीड, तो कैरीड आउट यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। कैरीड आउट जो फ्रेजल वर्ब होती है, कैरी आउट जो फ्रेजल वर्ब होती है, इसका अर्थ होता है किसी चीज़ को बारीकी से करना। तो यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा a thorough search of the aircraft was carried out in the airport, मतलब कि एयरपोर्ट पर विमान की बारीकी से तलाशी ली गई, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला question, question number seven, discrimination blank any form should be avoided. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा।
डिस्क्रिमिनेशन के बाद हमेशा जो प्रपोजिशन आता है हमेशा इन प्रपोजिशन आता है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। डिस्क्रिमिनेशन के बाद हमेशा प्रपोजिशन आता है इन, आप सभी लोग याद रखिए ये जो है फिक्स प्रपोजिशन है। सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा discrimination in any form should be avoided, मतलब कि किसी भी भेदभाव से बचना चाहिए, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला question, question number eight, a large number of people have fallen victim blank dengue fever. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे दिया है फॉलन, तो फॉलन के बाद हमेशा टू आता है प्रपोजिशन, और कब आता है टू, जब आगे जो है शिकार होने के बारे में बात की जाए, आगे जो है विक्टिम के बारे में बात की जाए, तो आपको हमेशा जो प्रपोजिशन फिल करना है ये फॉलन के बाद हमेशा टू प्रपोजिशन फिल करना है। ये जो है फिक्स प्रपोजिशन है, जब किसी चीज़ के शिकार होने के बारे में बात की जाए तो आपको हमेशा फॉलन के बाद आपको टू प्रपोजिशन फिल करना है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा a large number of people have fallen victim to dengue fever, मतलब कि बड़ी संख्या में लोग डेंगू फीवर के शिकार हो गए हैं, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला question, question number nine, this work of art is worthy blank praise. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो वर्दी के बाद हमेशा जो प्रपोजिशन आता है हमेशा ऑफ प्रपोजिशन आता है, तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वर्दी ऑफ का मतलब होता है कि काबिल के तारीफ होना। यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा this work of art is worthy of praise. यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा ये जो आर्ट है वो काबिल तारीफ है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला question, question number ten, for a child a blow blank self esteem is a terrible thing. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे सेल्फ एस्टीम दिया है, सेल्फ एस्टीम मतलब होता है आत्मसम्मान, मतलब कि सेल्फ रिस्पेक्ट। तो यहाँ पे ब्लो के बाद जो प्रपोजिशन आएगा ये टू प्रपोजिशन आएगा, तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ब्लो टू का मतलब क्या होता है, तो ब्लो टू का मतलब होता है, तो ब्लो टू का मतलब होता है किसी चीज़ का ख़त्म हो जाना या फिर किसी चीज़ का हट जाना या फिर किसी चीज़ का निकल जाना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा एक बच्चे के लिए आत्मसम्मान को ठेस पहुँचाना, मतलब कि उसके सेल्फ रिस्पेक्ट को ठेस पहुँचाना एक भयानक बात है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। For a child a blow to self esteem is a terrible thing. तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला question, question number 11, he is a descendant blank the Mughal royalty. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो डिसेंडेंट के बाद जो प्रपोजिशन आएगा यहाँ पे ऑफ प्रपोजिशन आएगा, इसका मतलब होता है बारिश, मतलब कि वंशज। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा वह मुगल राजघराने के वंशज हैं, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। मतलब कि जो वंशज होता है, जो वारिस होता है, उसको बोलते हैं डिसेंडेंट ऑफ। तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 12, fate smiled blank him in all his ventures. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं फ्रेजल वर्ब लिखता हूँ स्माइल ऑन। तो यहाँ पे मैंने लिखा है स्माइल ऑन फ्रेजल वर्ब। इसका मतलब होता है टू ब्लेस। टू ब्लेस मतलब कि प्रसन्न होना। तो यहाँ पे ये फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है कि प्रसन्न होना, टू ब्लेस। यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा fate smiled on him in all his ventures, मतलब कि भाग्य में उसके सभी उपकरणों में उस पर मुस्कुराया। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। स्माइल ऑन फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है टू ब्लेस, मतलब कि प्रसन्न होना। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 13, don't put blank until tomorrow what you can do today. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पुट ऑफ। तो पुट ऑफ फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है कि टू पोस्टपोन, मतलब कि टू रिपेल, मतलब कि स्थगित करना। तो यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, पहले सबसे पहले यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा don't put off until tomorrow what you can do today, मतलब कि आप जो आज कर सकते हैं उसे कल तक मत टालें। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। पुट ऑफ फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है टू पोस्टपोन, मतलब कि स्थगित करना। अगला question, question number 14, the train is arriving blank platform number 4। तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। जब किसी स्मॉल प्लेसेस पे आपको पहुंचने के बारे में बात की जाए तो आपको हमेशा अराइव के बाद जो प्रपोजिशन फिल करना है ये हमेशा जो है एट प्रपोजिशन फिल करना है, या फिर किसी चीज़ के आपको पास पहुंचना हो तो आपको उस कंडीशन में हमेशा आपको जो है प्रपोजिशन एट फिल करना है। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा the train is arriving at platform number 4, मतलब कि जो ट्रेन है ये प्लेटफॉर्म नंबर 4 पर आ गई है, मतलब कि प्लेटफॉर्म के बिल्कुल पास आ गई है। तो जब कोई चीज़ किसी के पास आ जाती है तो उस कंडीशन में आप हमेशा जो है एट प्रपोजिशन का फिल करते हैं। तो यहाँ पे अराइविंग एट यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 15, the criminal was totally taken blank when the police recognised him. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जो टेकन यूज़ किया गया है ये जो है पैसिव वॉइस में यूज़ किया गया है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, अब एक यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टेकन, यहाँ पे मैंने लिखा है टेकन, यहाँ पे लिखा हुआ है अबेक। तो टेकन अबेक फ्रेजल वर्ब का जो मतलब होता है ये होता है टू बी सरप्राइज्ड, मतलब कि अचंभित हो जाना। तो यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, सबसे पहले मैंने आपको मतलब बताया है टेकन अबेक का मतलब होता है टू बी सरप्राइज्ड, मतलब कि अचंभित हो जाना। तो यहाँ पे जो टेकन यूज़ किया गया है ये हमेशा पैसिव वॉइस में यूज़ करना है, टेकन अबेक आपको याद रखना है। और यहाँ पे टेकन अबेक का मतलब होता है टू बी सरप्राइज्ड, मतलब कि अचंभित हो जाना। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा the criminal was totally taken aback when the police recognised him, मतलब कि जब पुलिस ने अपराधी को पहचान लिया तो वह पूरी तरह से दंग रह गई या फिर अचंभित हो गई। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा।
अगला question, question number 16, the examination will begin blank Monday. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। यहाँ पे मंडे दिया है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. जब भी सेंटेंस में सप्ताह के दिनों के बारे में बात की जाए तो आपको हमेशा जो है ऑन प्रपोजिशन फिल करना है, आपको हमेशा याद रखना है। जब भी सेंटेंस में आपको डे दिया हो तो आपको हमेशा उससे पहले ऑन प्रपोजिशन फिल करना है। और डे कौन-कौन से होते हैं, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. जब भी आपको ये डे दिए हों तो आपको हमेशा जो है ऑन प्रपोजिशन फिल करना है। जब सेंटेंस में कोई डेट दी हो, जब सेंटेंस में कोई डेट दी हो तब भी आपको जो है प्रपोजिशन ऑन फिल करना है। जब सेंटेंस में जो है घड़ी का समय दिया हो तो आपको एट प्रपोजिशन फिल करना है। जब आपको घड़ी का समय दिया हो, मतलब कि एग्जैक्ट टाइम दिया हो, तो आपको हमेशा जो है एट प्रपोजिशन फिल करना है। जैसे सेवन ओ क्लॉक, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है सेवन ओ क्लॉक, ये जो है घड़ी का समय है, मतलब कि एग्जैक्ट टाइम है, मतलब कि सेवन ओ क्लॉक, तो यहाँ पे आपको प्रपोजिशन एट फिल करना है। जब आपको कोई मंथ दिया हो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मंथ, जब कोई आपको मंथ दिया हो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये आपको दिए हों तो आपको हमेशा प्रपोजिशन इन फिल करना है। जब आपको कोई ईयर दिया हो, जैसे यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, जब कोई ईयर दिया हो जैसे 2000, यहाँ पे लिखा हुआ है 2000, तो आपको इन लगाना है हमेशा। ईयर से पहले भी आपको हमेशा जो है इन प्रपोजिशन फिल करना है। अगर कोई डे दिया है तो आपको ऑन प्रपोजिशन फिल करना है, कोई डेट दिया है तो आपको ऑन प्रपोजिशन फिल करना है। जब घड़ी का एग्जैक्ट टाइम दिया है तो आपको एट प्रपोजिशन फिल करना है। जब आपको कोई मंथ दिया है तो आपको इन प्रपोजिशन फिल करना है। अगर कोई ईयर दिया है तो भी आपको जो है इन प्रपोजिशन फिल करना है। यहाँ पे दिया है क्या, यहाँ पे दिया है डे मंडे, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मैंने आपको सारे प्रपोजिशन आपको बता दिए हैं। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा परीक्षा जो है ये सोमवार से शुरू होगी, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला question, question number 17, you must apologise blank him for this. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। जब भी आपको अपोलोगाइज दिया हो सेंटेंस में तो इसके बाद जो है दो प्रपोजिशन आते हैं, एक आता है टू और दूसरा आता है फॉर। आगे यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे जो है फॉर दिया हुआ है। जब आगे कोई पर्सन हो, जब आगे कोई पर्सन हो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पर्सन, जब आगे कोई पर्सन होगा तो आपको टू प्रपोजिशन फिल करना है। तो मैंने आपको क्या बताया, जब आगे कोई पर्सन होगा तो आपको जो है टू प्रपोजिशन फिल करना है। जैसे यहाँ पे हिम दिया है तो आपको टू प्रपोजिशन फिल करना है। आगे जो है दिस दिया है, मतलब किसी चीज़ के बारे में बात की गई है, तो आपको जो है फॉर प्रपोजिशन फिल करना है। जब आगे समथिंग कुछ भी दिया हो तो आपको जो है हमेशा प्रपोजिशन फॉर फिल करना है अपोलोगाइज के बाद। और टू कब आता है, जब आगे कोई पर्सन हो, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। You must apologise to him for this, अपोलोगाइज का मतलब होता है क्षमा याचना करना। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा you must apologise to him for this, मतलब कि आपको इसके लिए उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला question, question number 18, she seems cursed blank bad luck. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कर्स्ड विद। तो कर्स्ड विद जो है एक फ्रेजल वर्ब होती है जिसका अर्थ होता है किसी बुरी चीज़ से लगातार पीड़ित होना या फिर प्रभावित होना। तो किसी बुरी चीज़ से लगातार पीड़ित होना या फिर प्रभावित होना, तो यहाँ पे कर्स्ड विद का मतलब होता है। तो यहाँ पे कर्स्ड विद यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मैंने आपको मतलब बता दिया है, कर्स्ड विद का मतलब होता है किसी बुरी चीज़ से लगातार पीड़ित होना या फिर प्रभावित होना। आप सभी लोग याद रखिए। ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का। अगला question, question number 19, smallpox has been eradicated blank India. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। एरेडिकेटेड मीन्स होता है कि किसी चीज़ का जो है उन्मूलन होना या फिर किसी चीज़ का पूरी तरह से नष्ट होना या फिर छुटकारा पाना किसी चीज़ से, विशेषकर यहाँ पे जो है कोई बुरी चीज़ से बात की गई है, मतलब किसी भी चीज़ से पूरी तरह से नष्ट होना या फिर किसी भी चीज़ से छुटकारा पाना, मतलब कि विशेषकर जो है बुरी चीज़ से बात की जा रही है यहाँ पे सेंटेंस में। तो यहाँ पे फ्रॉम इंडिया यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। एरेडिकेटेड फ्रॉम इंडिया ऑप्शन यहाँ पे इसका बी करेक्ट हो जाएगा। भारत से चेचक का उन्मूलन हो चुका है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा एरेडिकेटेड फ्रॉम इंडिया, यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 20, he was brought blank by his aunt as his mother had died when he was just a lad. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ब्रिंग, यहाँ पे मैंने क्या लिखा है ब्रिंग, और यहाँ पे ब्रिंग के बाद मैं लिख देता हूँ यहाँ पे अप। तो ब्रिंग अप का मतलब होता है टू रेज, मतलब कि टू इंक्रीज, मतलब कि मुद्दा उठाना या फिर पालन पोषण करना। तो ब्रिंग अप का मतलब होता है कि पालन पोषण करना या फिर मुद्दा उठाना, टू रेज या फिर टू इंक्रीज। तो यहाँ पे ब्रिंग का जो थर्ड फॉर्म होता है ये ब्रॉट होता है, आप सभी लोग याद रखिए। तो यहाँ पे ब्रिंग अप जो फ्रेजल वर्ब होती है इसका अर्थ होता है टू रेज, मतलब टू इंक्रीज, मतलब कि मुद्दा उठाना या फिर पालन पोषण करना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा, यहाँ पे पालन पोषण के बारे में बात की गई है। तो क्वेश्चन नंबर 20 का राइट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा उनका पालन पोषण उनकी चाची ने किया है, क्योंकि जब वह बालक थे तभी उनकी माँ की मृत्यु हो गई थी, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। यहाँ पे ब्रॉट अप यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। ब्रिंग अप फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है टू इंक्रीज, टू रेज, मतलब कि मुद्दा उठाना या फिर पालन पोषण करना। तो यहाँ पे पालन पोषण के बारे में बात की गई है, तो यहाँ पे इसका ब्रॉट अप यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 21, as she became tired errors began to creep blank her work. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्रीप इनटू। तो यहाँ पे क्रीप इनटू फ्रेजल वर्ब का क्या मतलब होता है, तो क्रीप इनटू फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है किसी चीज़ का घटित होना या फिर प्रभावित होना शुरू होना, मतलब किसी चीज़ का घटित होना या फिर किसी चीज़ का घटित शुरू हो जाना, तो ये क्रीप इनटू का मतलब होता है। तो यहाँ पे इनटू इसका करेक्ट हो जाएगा। तो क्रीप इनटू फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है किसी चीज़ का घटित होना या फिर किसी चीज़ का प्रभावित होना शुरू होना। तो आप सभी लोग याद रखिए। तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा जैसे जैसे वह थकती गई उसके काम में गलतियाँ आने लगी, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। I complimented him blank his success. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। जब आगे जो है सक्सेस के बारे में बात की जाए तो आपको हमेशा जो प्रपोजिशन फिल करना है ये हमेशा आपको ऑन प्रपोजिशन फिल करना है। I complimented him on his success, ये इसका करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा मैंने उसकी सफलता पर उसकी सराहना की, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने 22 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर करें। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।